गाइस चलिए बात कर लेते हैं bitcoin के बारे में। आप देख पाओगे यहाँ पर कुछ ऑल्ट कॉइन्स आपके सामने, ऑल्ट कॉइन्स के बारे में काफ़ी क्वेरी थी, तो ऑल्ट कॉइन्स का पहले यहाँ पर हाल देख लेते हैं। आप देखोगे कुछ यहाँ पर ग्रीन में है, कुछ यहाँ पर रेड में है। मेरे हिसाब से जो रेड वाले हैं वो, वो बहुत जल्दी ग्रीन में कन्वर्ट यहाँ पर होंगे अगर bitcoin यहाँ से थोड़ा सा नीचे उतरे या bitcoin यहाँ से एक साइडवे मार्केट में जाए। कौन से कौन से ऑल्ट कॉइन जो आपके पोर्टफोलियो में आप जगह दे सकते हो जो अच्छे ऑल्ट कॉइन है, तो आप ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको लिस्ट यहाँ पर दिखा रहा हूँ। सबसे पहले बात करें इथीरियम, बीएनबी डेफिनेटली आपके पोर्टफोलियो में ये होने ही चाहिए, ठीक है। बाकी मैं इनके अलावा आपको बताऊंगा कि कौन से ऑल्ट कॉइन्स आप रख सकते हो। सबसे पहले कार्डानो, एडीए कॉइन आप जानते हो, ये आप डेफिनेटली रख सकते हो। सोलाना, सोलाना आपको रखना ही है, आपको पोर्टफोलियो में सोलाना की जगह ख़त्म नहीं होनी चाहिए। पोल्का डॉट, पोल्का डॉट बहुत बुलिश है, 33.41 पे चल रहा है अभी, फोर्टी डॉलर से नीचे नहीं होने का, ये बहुत जल्दी फोर्टी डॉलर को भी क्रॉस कर देगा, ठीक है। टेरा लूना, टेरा लूना ऑलरेडी बहुत बढ़ चुका है, अभी भी बुलिश है, लेकिन थोड़ा सा खतरा होगा इसमें, तो मैं आपको कहूँगा टेरा लूना के साथ मत जाओ। यूनिस्वैप, यूनिस्वैप के साथ आप जा सकते हो, 25 के करीब चल रहा है, 30 के ऊपर ही आपको ईजिली मिल सकता है। लाइट कॉइन एलटीसी के साथ आप डेफिनेटली जाओ, 176 डॉलर का है अभी, अच्छा रिटर्न बना के दे सकता है। लिंक कॉइन बहुत अच्छा है, एल्गो कॉइन बहुत अच्छा है, इनके साथ आप जाओ, ठीक है। जो कॉइन मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर आप इन्हें, मेरी कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, लेकिन आप इन्हें एक्टिवेट कर सकते हो, अच्छे कॉइन्स है, प्रॉफिट में अच्छा दे सकते हैं आपको। पॉलीगॉन मैटिक बहुत बढ़िया है, ठीक है। आईसीपी थोड़ा बहुत आप रख सकते हो अपने पोर्टफोलियो, बाकी मैं इसका टीए भी ले आऊँगा आपके लिए ताकि आपको अच्छी तरह से पता चल जाए। बाकी आईसीपी की हमारी डाउन की भी यहाँ पर बाइंग है तो वो प्रॉफिट में अभी। एक्सएलएम आप डेफिनेटली रख सकते हो। कॉस्मोस आप आ, अभी नहीं रखो, आप थोड़ा टाइम रुको, आप कॉस्मोस बाद में मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। एक्सी यहाँ पर एक्सी नहीं, एक्सी अभी थोड़ा सा यहाँ पर एक रेंज बनाएगा, तो अभी आप इसको होल्ड मत करो। वी चेन को डेफिनेटली आप अपने पोर्टफोलियो में जगह दो। एफटीटी को डेफिनेटली आप अपने पोर्टफोलियो में जगह दो। एक्सटीजेड बहुत अच्छा कॉइन है, डेफिनेटली अपने पोर्टफोलियो में आपकी जगह होनी चाहिए इसकी भी। ईओएस अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो, पैनकेक अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो आप, ठीक है। केएसएम डेफिनेटली अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो आप, बहुत अच्छा कॉइन है केएसएम। वेव्स भी आप रख सकते हो। तो ये कुछ ऑल्ट कॉइन्स हैं जो आप रख सकते हो यहाँ पर। सुशी रख सकते हो, ई एन जे रख सकते हो। तो ये कुछ ऑल्ट कॉइन मैंने आपको बताए, इनमें आप यहाँ पर चाहें तो बाइंग बना सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर bitcoin के बारे में। सबसे पहले हम यहाँ पर आज पहले bitcoin की डोमिनेंस आज यहाँ पर चेकआउट कर लेते हैं, क्योंकि बीटीसी डोमिनेंस के ऊपर ही सब कुछ आपका डिपेंड करेगा। तो बीटीसी डोमिनेंस हम यहाँ पर देख लें तो 44 के करीब यहाँ पर रिजेक्शन हमें देखने के लिए मिल गई है। मैं यहाँ पर क्या एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि भाई bitcoin की डोमिनेंस अभी यहाँ पर शायद गिरे। रीज़न क्या है, ये जो पैटर्न है ये थोड़ा सा बियरिश पैटर्न है, ठीक है। तो ये पैटर्न के हिसाब से अगर प्राइस नीचे आता है, आज डोमिनेंस नीचे आती है, तो डेफिनेटली हमें ऑल्ट कॉइन्स में बूम देखने के लिए मिल सकता है। मैं कहाँ तक देख रहा हूँ, प्राइस आपका हो सकता है 42 तक यहाँ पर टच करने आ जाए। तो ये वाला जो एरिया होगा ना, ये वाला एरिया, ये एरिया में आपके जो ऑल्ट कॉइन्स है वो यहाँ पर बूम कर सकते हैं, ठीक है। बात कर लेते हैं अभी यहाँ पर bitcoin के बारे में।
bitcoin में मैं यहाँ पर क्या देख रहा हूँ, bitcoin को भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। करंट प्राइस यहाँ पर fifty three eight hundred twenty two के करीब यहाँ पर चल रहा है। तो bitcoin में मैंने आपको कुछ लेवल्स बताए थे, देख सकते हो आप। हम एक चैनल पैटर्न में चल रहे हैं। सबसे पहले तो एक फॉलिंग वेज था, उसके सारे टारगेट यहाँ पर अचीव हो चुके हैं, ठीक है। उसके बाद एक बार मैंने आपको बताया था कि भाई आपका एक ब्रॉडनिंग फॉर्मेशन बनना है, वो भी यहाँ पर अचीव हो चुका है। ये हमारा राइजिंग वेज ऊपर की साइड ब्रेकआउट कर गया था, हालांकि ये ज़्यादातर नीचे की साइड ब्रेकडाउन करता है। तो खैर हमने इसमें ट्रेड लेनी थी क्योंकि यहाँ पर हमारा यहाँ पर ब्रेकडाउन नहीं हुआ था, कंफर्मेशन नहीं हुई थी। अब यहाँ पर bitcoin क्या दिखा रहा है मैं आपको ये दिखा देता हूँ। bitcoin देखिए दो लेवल्स के बीच में यहाँ पर रोटेट कर रहा है। सबसे पहले दो लेवल्स कौन से मैं आपको बता दूँ, एक काफ़ी बड़ी रेंज बननी है मार्केट में इन दो लेवल्स की। एक है आपका 55,500 से लेके लगभग you can say कि हम 53,600 के लेवल पर यहाँ पर बार बार घूम रहे हैं। अब यहाँ पर क्या हो सकता है मेरे हिसाब से देखिए आप, अभी मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो हमारा एक बुलिश फ्लैग यहाँ पर दिख रहा है, बुलिश पेनेंट यहाँ पर दिख रहा है। लेकिन बुलिश पेनेंट का आप याद रखना, बुलिश पेनेंट आपका किधर को भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन भी इवन हो सकता है। बुलिश पेनेंट ज़्यादातर ये बुलिश पेनेंट यानी कि एक आपका बुलिश पैटर्न होता है, लेकिन कई बार ये ब्रेकडाउन भी करता है, तो हम उसके हिसाब से भी यहाँ पर टारगेट ले लेते हैं। तो अगर मैं इस बुलिश पेनेंट के हिसाब से आपको बताऊँ तो आप कैसे इसे प्ले आउट कर सकते हो। पहले मैं आपके ऊपर की पॉसिबिलिटी बता देता हूँ। देखिए bitcoin का प्राइस अगर fifty four thousand three hundred के लेवल को क्रॉस करके ऊपर सपोर्ट बना लेता है, ठीक है, तो आप यहाँ से चाहो तो यहाँ से एक ट्रेड बन सकती है। कहाँ तक? पहला टारगेट आपका लगभग fifty five thousand five hundred का होगा और दूसरा टारगेट अगर ये क्रॉस करके ऊपर बैठ जाते हैं तो ये हमारा एक रेजिस्टेंस लेवल भी है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 58 तक bitcoin ईजिली चले जाए। लेकिन अगर bitcoin का प्राइस आपका fifty three thousand eight hundred का जोन नीचे की साइड तोड़ देता है, fifty fifty three thousand eight hundred का लेवल अगर नीचे की साइड ये तोड़ देता है, तो आप देखोगे यहाँ पर मैंने एक आपका ये देख सकते हो आप, एक राइजिंग वेज बना हुआ है। तो राइजिंग वेज का नीचे वाले लेवल पर हम कहीं ना कहीं आ सकते हैं प्राइस में, ठीक है। फिर हम कहाँ तक देख सकते हैं, अगर प्राइस आपका 53,800 का लेवल तोड़ देता है तो हम, मैं जो देख रहा हूँ फिर हमारा जो bitcoin का प्राइस है कहीं ना कहीं इस जोन में आके यहाँ पर लैंड करेगा। ये क्या है, ये ये जोन आपका 52,500 से लेके 51 का लेवल, ठीक है। तो इस वाले जोन में हमारा प्राइस दोबारा से नीचे आ सकता है अगर आपका 53,800 का लेवल तोड़ के एक घंटे में कंफर्मेशन दे देता है, ठीक है। तो ये आपकी एक शॉर्ट ट्रेड है, देखिएगा आप कैसे इसे मैनेज करेंगे। मैंने ऊपर के और नीचे के लेवल्स आपको बता दिए हैं, ठीक है। टारगेट मैंने आपको बता दिए हैं। स्टॉप लॉस आप कहाँ रखेंगे, देखिए अगर प्राइस आपका ऊपर की बात कर लेते हैं, अगर fifty four fifty four thousand six hundred के ऊपर जाके एक घंटे में कंफर्मेशन दे देता है तो अपना स्टॉप लॉस आप कहाँ रखोगे, 53,600 पर, ठीक है। और अगर नीचे की साइड आपका 53,600 का लेवल तोड़ देता है तो अपना स्टॉप लॉस आप कहाँ रखोगे, अपना स्टॉप लॉस आप रखोगे 54,300 पर। यानी कि ये नीचे की तोड़ता है तो ऊपर वाला जो लेवल था हमारा वहाँ पर स्टॉप लॉस होगा, ऊपर को तोड़ता है तो नीचे वाला जो लेवल था हमारा वो अब यहाँ पर स्टॉप लॉस होने वाला है। टारगेट की हम बात कर लें तो टारगेट मैंने आपको दोनों बता दिए हैं, एक की तरफ से 58 और एक टारगेट आपका 55,600 का आ रहा है। दूसरी तरफ से मैं आपको बताऊं तो पहला टारगेट आप क्या ले सकते हो 52,300 और दूसरा टारगेट आप 51,000 का ले सकते हो। तो ये एक बुलिश पेनेंट है, देखते हैं ये कैसे प्ले आउट करता है, बुलिश ही होता है या बेयरिश होता है, ये देखने वाली भी यहाँ पर बात होगी। bitcoin डोमिनेंस के बारे में मैंने आपको बता दिया है। एक लार्ज फ्रेम में मैं आपको बताऊंगा bitcoin की अपडेट, जो हमारी नेक्स्ट अपडेट होगी, एक लार्ज फ्रेम वाली अपडेट होगी वो डेफिनेटली, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके मैं यहाँ पर bitcoin को देख रहा हूँ। तो ये है फिलहाल के लिए अभी बुलिश दिख रहा है, लेकिन रिट्रेसमेंट आती है तो हम ऑल्ट कॉइन्स में यहाँ पर अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना वीडियो को, वीडियो को आप शेयर कर देना। धन्यवाद।